Hello students, welcome to Mohit Bansal classes. देखे बच्चों, हम लोग पढ़ रहे थे CMA Final का एक बहुती important subject जिसका नाम है Law. एंड प्यारे students, इस subject न्यू स्लेवर्स के accordingly हम लोग पढ़ रहे हैं, 2022 स्लेवर्स के accordingly हम लोग पढ़ रहे हैं. section A हमने पूरा complete कर लिया है, section B के almost सभी chapters हमने complete कर लिये हैं. आज हम एक नया chapter start करने वाले हैं students, जो की new syllabus में 2022 syllabus के अंदर newly added chapter है, interesting chapter है, important chapter है, easy chapter है. conceptual है, concept समझ में आ जाएगा तो easy. Chapter का नाम है प्यारे बच्चों, specific legal provisions related to MSME sector. बच्चों मैं आपको ये chapter पढ़ाना, directly पढ़ाना start कर दूँ, उससे पहले मैं चाहता हूँ, कि मैं आप लोगों को इस chapter का एक brief introduction दे दूँ, ताकि आपको ये समझ में आ जाएगा, कि आखेर हम जो chapter पढ़ रहे हैं, वो किस वारे में बात करना है, करता है, और हमें इस chapter के अंदर क्या क्या पढ़ाना है. Students, इस chapter का introduction देने के लिए मैं आप लोगों को एक छोटी सी प्यारी सी story सुनाऊँगा, example सुनाऊँगा. हमारी इस story के अंदर दो characters, दो किरदार हैं, एक हैं जिनका नाम है चाचा चौधरी, और बच्चे दूसरे हैं, उनका नाम है छोटा भीन, इनकी बापचीत हमें सुननी हैं, और हमें इस chapter का पूरा का पूरा introduction बहुत आराम से समझ में आ जाएगा, प्यारी मुच्छे, काम किया करते थे, इंडियन आर्मी के अंदर, लेकिन अब उनकी उम्र हो गई और वो रेटायर हो गई, तो जब चाचा चौधरी आर्मी से रेटायर हो गई, और घर पर आकर बैठ गए, तो वो बोर होने लगे, वो बोले यार मैं पूरे दिन घर पे बैठा रहता हूँ, म क्यों ना मैं शूज बनाने के कोई छोटी मोटी फैक्टरी स्टार्ट कर दूँ, छोटा मोटा बिजनिस स्टार्ट कर दूँ, शूज मैनुफैक्टरिंग से रेलेटेड, क्योंकि मुझे उसकी नौलेज है, ऐसा चाचा चौधरी ने सोचा, ये बात जब छोटा भीम को प चाहे कि आप शूज बनाने का एक छोटा सा बिजनिस स्टार्ट करने बारे, बोला चाचा जी ये बात आपने बहुत अच्छी सोची है, क्योंकि इंडिया के अंदर बहुत सारे लोग, आज के टाइम पर इंडिया के अंदर बहुत सारे लोग, MSME ओपन करने के बारे में सो चोटे फीम, यह MSME क्या होता है? तो चोटा फीम क्या बोल रहा है बच्चो ध्यान से सुनो, चोटा फीम बोल रहा है चाचा जी जम भी इंडिया के अंदर कोई भी परसन, इस तरह का कोई छोटा मोटा business शुरू करता है, तो उस बिजनिस को या तो उस बिजनिस को या तो माइक्रो बोला जाता है माइक्रो बिजनिस या उस बिजनिस को स्मॉल बोला जाता है स्मॉल बिजनिस या फिर उस बिजनिस को मीडियम बिजनिस बोला जाता है इसी लिए MSME का मतलब होता है Micro या Small या Medium Enterprise Micro या Small या Medium Firm Company, Business, Factory, Industry तो चाचा चौधरी के अभी तक ये बार दिमाग में समझने आ गई कि वो जो चोटा मोटा बिजनिस शुण करने की कोशिश कर रही है या सोच रही है इंडिया के अंदर उसको MSME के नाम से जाना जाता है आप जब भी कोई इंडिया के अंदर चोटा मोटा बिजनिस स्टार्ट करते हो या तो उस बिजनिस को Micro बिजनिस बोला जाएगा या उस बिजनिस को Small बिजनिस बोला जाएगा या उस business को medium enterprise medium business बोला जाएगा अब वो कैसे depend करता है हम किस business को micro बोलते हैं किसको medium बोलते हैं किसको small बोलते हैं तो प्यारे बच्चों ये बात ये बात आगे हम पढ़ेंगे definition के तौर पे हम समझेंगे किस business को small किसको micro किसको medium बोला जाएगा चाचा चौधरी के जब ये बात समझ में आई कि इसे MSME बोला जाता है तो चाचा चौधरी ने पूछा कि यार छोटे भीन एक बात तो बता यार मैं ये चोटा मोटा business शुरू करने की सोच रहा हूँ क्या इस तरह के MSME, micro या small या medium enterprise अगर कुछ फाइदा मिलता है क्या चोटा भी बोला चाचा जी बहुत फाइदा मिलता है अगर आप इंडिया के अंदर अपना खुद का business start कर रहे हो चाहे से छोटा बिजनिस स्कार्ट कर रहे हो चाहिसे MSME सेक्टर के अंदर आप अपना कोई छोटा मोटा बिजनिस स्कार्ट कर रहे हो फाइदा बहुत मिलता है चाचा जी एक तो सबसे पहली बात आप entrepreneur बन जाओगे बिजनिस plan बन जाओगे आपका खुद का प्यापार होगा खुद मालिक हो गया made in India के अंदर support करो गया दूसरा आप earning करोगे अभी देखो आप retire होके घर पे बैठे या बहुत सारे लोग जो नहीं कर रहे है कुछ गर पे बैठे है या बहुत सारे लोग जो job भी कर रहे है अगर कोई नहीं कमा रहा है या फिर कमा रहा है लेकिन कम कमा रहा है अगर वो खुद का अपना कोई MSI मी सेक्टर में आके बिजनिस शुरू कर देता है तो वो earning करेगा पैसा कमाएगा पैसा कमाएगा तो tax देगा तो देखो वो country की economy को circulate करने में help कर रहा है वो देश को कुछ न कुछ तो contribution दे रहा है सबसे पहला फाइदा आपका खुद का बिजनिस है आप मालिक बन गए आप entrepreneur बन गए आप made in India के अंदर स्वधेशी market में enter हो चुके हो खुद के products बना रहे हो अपने market में दूसरी बार आप earning करोगे उससे आप tax pay करोगे अपनी देश की economy को circulate करने में increase करने में help करोगे उसके अलावा आपने business कोला है आपने firm कोलिये चाहे से छोटी ही सही पर खोला तो business है उसमें कुछ लोगों को नौकरी पर तो रखोगे employment दोगे याँ बेरोजगारी को खत्म करने में help करोगे लोगों को रोजगार दोगे employment दोगे काफी सारे लोगों को employment मिले अरे सरकार government बहुत सारी scheme लेकर आ रही है government तो खुद बोल रही है कि इंडिया के अंदर जादा से जादा जादा से जादा लोग businessman बने और सरकार आपको collateral free बिना किसी security के loan प्रोवाइड करेगी वो भी कम interest rate पे provide करेगी reduce rate of interest rate पे provide करेगी ISO certification मिलेगा Indian standards के अंतरगत आजा हो गया तो अभी तक चाचा जी ने सोचा कि यार अगर मैं इंडिया के अंदर sector के अंदर fall होता है मेरे business को या तो micro business बोला जाएगा या small business बोला जाएगा या फिर मेरे business को medium enterprise business बोला जाएगा ये समझ में आगे चाचा जी के कहनी फिर चाचा जी बोले कि चोटू यार मुझे एक बात तो बता कि ये MSME अगर मैं अर्निंग करोगे और देश की इकोनोमी के अंदर help करोगे increase करोगे लोगों को रोजगार्थ होगे आपको government help करेगी गवर्मेंट आपको collateral fleet बिना किसी security के loan प्रोवाइड करेगी कम interest rate पे loan प्रोवाइड करेगी आपको Indian standard का एक तमगा मिल जाएगा ISO certified हो जाओगे आप और बहुत सारे benefits हो तो चाचा जी बोले बोले वो सब तो बात ठीक है छोटू लेकिन एक बात बता यार ये जो इंडिया के अंदर MSME Micro, Small or Medium Enterprises होती है आखिर इनको कौन सी government govern करती है कौन इनको चलाता है regulate करता है तो छोटा भी बोला देखो चाचा जी वैसे तो prime responsibility सबसे पहली responsibility जो होती है चाचा जी वो होती है state government सबसे पहली जो responsibility होती है वो होती है state government लेकिन central government भी बहुत सारे initiatives दे रही है आज अलंकि ये prime responsibility state government की है जैसे suppose करो आपने राजिस्थान के अंदर अगर MSME में से कुछ भी open किया तो राजिस्थान की government आपको control करेगी पंजाब में किया तो पंजाब की government करेगी UP में किया तो UP state government बट इसका मतलब ये नहीं है तो central government ध्यान नहीं देती नहीं central government भी ध्यान देती central government तो बहुत सारे initiatives लेकर आती है और state government central government ने जो initiatives दिये है वो अपने state में लागू करते हलांकि primary responsibility जो है MSME सेक्टर को government करने की वो है state government की पर इसका मतलब ये नहीं है मैं यार चाचा जी कि driving जान नहीं दे रही है Central government बहुत जानते रही है Central government बहुत सारे initiatives लेकर आती है Central government बहुत सारे schemes लेकर आती है और central government जो है वो even state governments को भी help करती है state government को assist करती है कि कि किस तरह से उन्हें अपने MSME सेक्टर उनके स्टेट के अंदर जितने मी MSMEs हैं, उनको कैसे ग्रो करवाना चाहिए Central Government, State Government को सिखाती है State Government MSMEs को सिखाती है हलांकि MSME को regulate करने की पहली और prime responsibility State Government की है, बड़ Central Government ऐसा नहीं है साथ नहीं देती, Central Government बहुत initiatives लेकर आती है चाचा जी लेकिन मुझे ये बता, ये सब बात तो ठीक है लेकिन जैसे इंडिया के अंदर company को company से related चीज़ें, companies act में लिखी हुई है SEVY से related बातें, SEVY act में लिखी हुई है foreign exchange से related FEMA act में, FEMA में लिखी हुई है market में competition को ध्यान में रखते हुए competition act है consumer को ध्यान में रखते हुए consumer protection act है यार इन MSMEs के लिए भी कोई particular law बना है कि नहीं बना, बनाए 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 MSMEs act 2006, Micro, Small, Medium, Enterprise, Development act 2006 बोला पता है चाचा जी आपको एक बात पता है इंडिया के अंदर MSME sector को second best employer बोला जाता है second best employer, मतलब ये सबसे ज़्यादा, second number पे सबसे ज़्यादा नौकरिया रोजगार देता है आज इंडिया के अंदर MSME sector ना होना, तो कितने लोग घर पे रोजगार बैठे है तो अभी तक चाचा जी को ये समझ में आ गया ये MSME D Act 2006 के अंदर fall होता है second number पे इंडिया के अंदर दूसरे नंबर का best employer मतलब दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा नौकरिया प्रोवाइड करता है सबसे ज़्यादा employment प्रोवाइड करता है उसके अलाब हो नहीं है, समझ में आ गया कि ये MSME open करने से बहुत सारे फाइदे हैं एक तो tax, हम पढ़ेंगे tax exemption भी मिल जाती है tax में भी बहुत सारी छूट मिल जाती है government loan भी देती है, security free loan दे देती है कम interest rate पे loan दे देती है और उसके अलाबा हमेशा हर government जो नए नए initiatives लेकर आती है, इनको फाइदा देने के आप entrepreneur बन जाते हो, आप businessman बन जाते हो आप country की economy को increase करने में help करते हो आप दूसरी लोगों को employment प्रोवाइड चाचा जी के दिमाग में एक बात और समझ में आ गई चाचा जी को ये बात भी समझ में आ गई कि यार ये जो MSME है ना, MSME को open करने से एक और फायदा हो रहा है कि basically MSME को कौन government कौन control कर रहा है, state government control कर रही है, लेकिन करतो government state government रही है, prime responsibility state government के पट ऐसा नहीं है, central government जान नहीं देती central government भी जान देती है, central government नहीं-ने initiatives लेकर आती है और even central government हर state government को assist करती है, help करती है, समझाती है कि किस तरह से वो अपनी state के MSMEs को group करवा सकते, develop करवा सकते है यहां तक की बात समझ में आ गई चाचा जी को, चाचा जी बोले कि छोटू यार, एक बात और बता दे मुझको बस, मुझको बस ये और बता दे यार कि ये जो MSME है, इनके definition क्या है, मतलब मुझे कैसे पता लगेगा कि मेरा business micro है, या मेरा business small है, या मेरा business medium है, ये बात मुझे कैसे पता लगेगी, कितनी सी बात बता देगी, तो फिर, अब चोटा भीम बता रहा है, बोल रहा है देखिए, आप factory start कर रहे हूँ, तो जब भी किसी business को India के अंदर MSME सेक्टर में micro या medium है, small की तरह देखा जाता है, तो वो कितना investment कर रहा है, अपने planted machinery के उपर, उसके basis पर देखा जाता है, अगर आज आप कोई business start कर रहे हो, और आप investment कर रहे हो, उस business के plant machinery या जो भी equipments लगाऊँए उनके उपर, लेकिन वो investment एक करोड रुपे से ज़ादा का नहीं है, प्लस उससे आप जो annual turnover कमाऊँगे, वो पाँच करोड से ज़ादा का नहीं हो, और annual turnover पाँच करोड रुपे से ज़ादा का नहीं हो, अगर ये दोनों conditions fulfill हो रही हैं, तो आपका business micro है, लेकिन अगर, लेकिन चाचा चौधरी है, अगर आप अपने छोटे business के अंदर investment कर रहे हो, और plant, machinery, equipments, इनके ऊपर जो आपका investment है, वो एक करोड से तो ज़ादा का है, लेकिन तस करोड से ज़ादा का नहीं है, and turnover पाँच करोड से ज़ादा है, लेकिन पचास करोड से ज़ादा नहीं है, तो फिर आपको small बोला जाए, तो आपको क्या समझ में आया बच्चों, micro जो है, उसके अंदर एक करोड investment, मैं लगे करोड से ज़ादा not more than one करोड and turnover not more than five करोड, small के अंदर इनका दस गुना कर दो, इनका दस गुना कर दो, मतलब investment not more than ten करोड और turnover not more than fifty करोड लेकिन जब medium के अंदर आ जाओ, तो small वाले का पांच गुना, five times बढ़ा दो, investment 10 करोड से तो ज़ादा है, but not more than fifty करोड और turnover not more than two fifty करोड ज़ाद रखना, यह दोनों condition fulfill होना जरूरी है, इनके बीच में और नहीं है, end है, मतलब micro कब गुला जाएगा, जब investment, plant and machinery और equipment के अंदर एक करोड से ज़ादा का नहीं है, और annual turnover पांच करोड से ज़ादा का नहीं है, small के अंदर investment 10 करोड से ज़ादा का नहीं है, और annual turnover 50 करोड से ज़ादा का नहीं है, मेडियम के अंदर investment 50 करोड से जादा कर नहीं है, annual turnover 200 करोड से जादा कर नहीं है, उस situation में, मेरे प्यारे बच्चों, उस situation में company को MSM, या तो micro बुला जाएगा small या medium, उनके investment और turnover के basis पर, तो बच्चों, यहां तक आप लोगों को जो चीज समझ में आई, हमने यहां तक इस chapter क introduction पड़ा, हमें यह समझ में आ गया अभी तक, हम इस chapter के अंदर पढ़ने वाले हैं, MSMED Act, Micro Small Medium Enterprises Development Act 2006 को हम पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर MSME सेक्टर आता है, और जिसके अंदर MSME सेक्टर आता है, और कोई यह बोलता है कि इंडिया के अंदर अगर कोई भी person, micro, small या medium enterprise business open कर रहा है बच्चो, अगर वो business open कर रहा है, तो फिर उस case में उसको बहुत सारे फाइदे मिलते हैं, MSMED Act 2006 के अंदर वो आता है, और state government की prime responsibility होती है, हलांकि central government उनको assist करती है, help करती है, initiatives लाती है, schemes लेकर आती है, और अगर आप जो business open कर रहे हो, उसके अंदर investment एक करोड से ज़्यादा नहीं है, और annual turnover पाँच करोड से ज़्यादा नहीं है, आपका business micro कहलाएगा, बट investment एक करोड से ज़्यादा है, बट 10 करोड से ज़्यादा नहीं है, और annual turnover पाँच करोड से ज़्यादा है, बट 50 करोड से ज़्यादा नहीं है, तो आपका small बोला जाएगा, लेक तक आपको समझ में आया बच्चों यहां तक का जो यह पूरा introduction जो मैंने आपको समझाया ना इस कहानी के दूप आप यह लगा लेजें इस चेप्टर के अंदर हमने इस चेप्टर का काफी सहा part पढ़ लिया इस कहानी से यह चीज मैने आपको बता दी कि क्यों इंडिया में open किये जाते हैं ताकि make in इंडिया promote होता है उसके लावा लोग businessmen बन जाते हैं, entrepreneur बन जाते हैं, खुद की earning होने लग जाती है Prime responsibility किसकी होती है, वैसे तो state government की होती है, लेकिन हाँ central government उनको बहुत सारे initiatives के थुरू help करती है कौन सा act इसको manage करता है, MSME को MSMED 2006 act जो है, वो manage करता है, यह एक एक चीज जो मैंने आपको कहानी के थुरू बताई है, same बात आप लोगों को, आपके study material में लिखी होई है बस आप उसे directly पढ़ते हैं, तो language hard थी आपको समझ में नहीं आता, example के तुरू सब कुछ clear हो चुछ होता है किसी भी business को MSME की नजर से देखा जाता है, तो हम जब उसे यह देखते हैं कि अगर इस limit में fall हो रहा है, तो वो micro है, इसमें fall हो रहा है, इसमें fall हो रहा है, इसमें fall हो रहा है, तो medium है, हम उस बाइक plant and machinery and equipment के उपर investment देखते हैं, उसके लावर turnover देखते हैं जब भी हम plant and machinery और equipment को देखते हैं, वहाँ पर land and building को consider नहीं किया जाता है, सिर्फ plant and machinery को ही consider किया जाता है, किलिए रहे हैं students, तो यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आई, यह एक एक चीज मैंने यहां पर लिखी, मेरे प्यारे बच्चों, यह एक एक चीज हम लोगो ने यहां पर लिखी हुई है, अब students, आप लोगों को कुछ important बातें दियान में रखनी हैं, मैं वो important बातें हालनकि हमने अपनी book के अंदर यह सब कुछ दिया हुआ है, मैं आपको वो important बातें बता देता हूँ, इनके ऊपर one mark question आ सकता है, सबसे पहली बार, जब भी हम यह कि हमारा business micro है, या small है, या medium है, तो मैंने आपको बोला, एक तो हम देखते हैं, plant and machinery के और equipment के investment के basis पर, तो याद रखिएगा, उसके अंदर land and building को consider नहीं किया जाता, and furniture and fittings को consider नहीं किया जाता, यह बात यहां पर लिखी हुई, किलियर है, पहली बात, दूसरी बात, बच्चों, जब भी हम turnover की limit, turnover को देखते हैं, तो अगर उस MSME ने बाहर, इंडिया से बाहर कोई चीज़ एक्सपूर्ड करिये, तो उसको turnover calculate करते वक्त, count नहीं किया जाता है, हम इस चीज़ के question आपको पता है, जब हम पढ़ते हैं, तो साथ में हम question भी solve करते हैं, आज की class में अभी एक बार हमने introduction इस start किया है, थोड़ा सा इस chapter का हम लोग अभी theme समझ रहे हैं, next class में ये same चीज़ से related आपको practical questions करवाई जाएंगे, और उसमें हम लोग practice करेंगे, कि अलग-अलग case studies बनाकर, indirect questions बनाकर, हम practical question देखेंगे, कि इतना अगर investment किया गया है, जो की furniture पे भी है, plant and machinery पे, तो क्या ये micro है, उस सब चीज़े हम लोग question solve करेंगे, जैसा हम normally करते रहते हैं, तो अभी तक दो वाते हैं, आपको दो important वाते समझ में आई, जब भी हम investment देखे हैं, plant machinery equipment पर, उसमें land building furniture things को consider नहीं करते, उनके उपर investment हुए, उसे count नहीं करते, जब भी turnover देखते हैं, तो बाहर जो चीज़ export होई है, उसको count नहीं करते, उसके अलाबा next, एक बात और आपको याद रखनी है, suppose कीजिए बच्चो, आज चाचा चौदरी ने एक business start किया, shoes manufacturing का, 2023 में start किया, 2023-2024 में start किया, और वो micro है, लेकिन आज से दो साल बाद, 2026 से 2020 से इस वाले financial year में, अब वो business micro से small में transfer हो गया, क्योंकि investment या फिट turnover increase हो गया, clear, तो बच्चों, जब ये micro, अब कब हुआ है, ये, कब convert हो गया, next category में कब आ गया, 2026-27 हो गया, लेकिन अभी तक तो ये micro था ना, चाचा जी का business, अभी तक तो micro था, और micro के हिसाब से इनको tax benefit भी मिल रहे थे, government इनको कुछ tax benefits दे रही थे, चाए से इनकी category change हो चुकी है, लेकिन अगले तीन साल तक इनको उस पुरानी वाली category के tax benefits मिलते रहेंगे, तीन साल के बार में मिलना बंद हो जाएगे, तो आपको जो याद रखनी है important चीज वो याद रखनी है, जब भी हम MSME के अंदर किसी भी business के investment को देखते हैं, प्यारे बच्चों, तो investment के उपर land building furniture fittings को count नहीं करते हैं, उसके जो investment है, दूसरी बात, जब भी हम turnover को देखते हैं, प्यारे students, तो फिर turnover जो export किया है, अगर MSME ने, तो उसको turnover में count नहीं करते हैं, और उसके अलावा next, कि अगर आज MSME की category change हो जाती, वो micro से small या medium में आ जाती है, या opposite हो जाता है, तो पुरानी वाली category के tax benefits, even though convert हो गई है, next category में आ गई है company, firm, तब भी अगले तीन साल तक मिलेंगे, उसके बाद मिलना बद्ध हो जाएंगे, उसके बाद उस particular category के में, यहां तक की बात मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई, अभी मैंने जो आपको ये कहानी के तुरू समझाया, चोटा बीम और चाचा जी की कहानी, प्यारे बच्चों, यह एक-एक बात आपके study material में लिखी है, हमने एक-एक चीज आपके module से पढ़ लिया, फर कितना है, हमने easy language में पढ़ लिया, और legal language भी हमको समझ में आ चुकी है, अब हम आगे continue करते हैं, बच्चों, अब हम आगे सीखी, तो चाचा जी ने बोला कि छोटा भीम यार एक बात और बताया है, यह जो इंडिया की MSMEs हैं, जैसे इंडिया के अंदर कोई company है, ना, तो क्या होता है, company related amendments भी आते हैं, company act के अंदर amendments आते हैं, बहुत सारे notifications आते हैं, बहुत सारे circulars आते हैं, बहुत सारी guidelines आती हैं बहुत सारे notices, time to time आते रहते हैं, और यह M.C.A. लेकर आता रहता है, मैंना Central Government's Approval लेकर M.C.A. Ministry of Government Affairs लेकर आते हैं, सेम उसी तरह से यह बता कि आज अगर MSME इंडिया में open हो गई, कल को MSME से related भी तो कुछ amendments आ सकते हैं, जैसे definition अभी change हुई थी, यह definition हमने amended definition पढ़िया, इ इन में amendments आ रही हैं, या guidelines आ रही हैं, या notices आ रही हैं, यो circular's आ रही हैं, या notifications आ रही हैं, MSME के regarding में कौन publish करता है, किसके पास में power है, कि इंडिया के अंदर जो MSMEs है, उनके regarding में नए notices या circular, या notification या guidelines, announce कर सकता है तो छोटा भीम बोला बोला चाचा जी यह जो MSMED Act है ना MSMED Act है ना 2006 इसका Section 9 के अंदर Central Government के पास में Power है कि Central Government को जब लगेगा वो तब इस तरह की कोई भी Guidelines या Notifications Issue कर देगा चाचा जी बोले ठीक है मैं समझ गया पर यह बता कि Central Government जब भी ऐसा कोई Notification Issue करेगा या Guidelines Issue करेगा या कोई नया Initiative लेकर आएगा कोई नई किस किस चीज़ के रिगार्डिंग में वो कर सकता है एक्जांपल के तौर पे Central Government को Section 9 की अपनी पावर यूज कर रहा है कोई Amendment ला रहा है या कोई Initiative ला रहा है या कोई सर्बुलेट दे रहा है या Notification लेकिस चीज़ के बारे में देगा MSAVS is related बुला हो सकता है Competitiveness को बढ़ा दे उसे लगेगी अब इंडिया के अंदर बहुत सारे अब इंडिया के अंदर बहुत सारे जो है वो MSAVS open हो रही है तो क्यों ना इनके बीच में competition भी हो healthy competition हो ये लोग एक दूसरे से compete करेंगे तो अच्छी quality का महल बेचेंगे customer को add the end फाइदा हुआ हो सकता है Competitiveness को enhance करने के लिए कोई नया notification लेकर आ जाए या यह बोलते कि अब MSAVS के अंदर जो भी employees काम करेंगे उनके पास में ये particular skills होनी चाहिए ये भी फाइदे वाली बात है ताकि हर MSAVS को अपने employees को training provide करें उनको skilled बनाएगी तो उनकी skill को improve करने के लिए कुछ develop करने के लिए लेकर आ सकते है Management वो ये बोलते हैं कि MSAVS के अंदर जो लोग management के अंदर बैठे होंगे जो management department में उनके पास कोई ये qualification या ये experience होना चाहिए technical upgradation के लिए बोलते हैं कि वो MSME जो online business कर रही है या जो software से related कोई काम कर रहे है उनके पास में ये proper technology होना जरूरी है at the end central government जो भी notice या circular या guidelines या amendment initiative इसकी कुछ भी लेकर आए at the end central government का intention यही होगा कि MSME को भी development मिले और customers का भी फाइदा marketing assistant हो सकता है लोगों को MSME को marketing करना से कहा जाए कि आप अपना business बढ़ा सकते हो आपको proper marketing करने पड़ेगे आपको अपना product market करना पड़ेगा customer तक पहुंचाना पड़ेगा उसको assist किया जाए MSME को जैसे GST जब नया नया आया था तो उसके लिए government ने GST सिखाने के लिए CA Chartered Accountants को GST के बारे में सिखाने के यह बहुत सारे free seminars रखेते यह कर सकते है infrastructure facility के लिए बोल सकती है जैसे आज example के तौर पे आप देखिए यह जरूरी हो जाता है कि आप कोई भी industry खोल रहे हो तो उस industry के अंदर fire extinguisher होना जरूरी है एक क्रीच होना जरूरी है प्रेज का मतलब होता है जहां पर pregnant महिला हैं काम करने के लिए आ रही है वहाँ पर बच्चों के यह गलग से हूम होना जरूरी है care taker होगा तो जब भी कभी भी central government section 9 की power को use करते हुए कोई भी notification amendment initiative इसकी guidelines circular notices लेकर आएगी हमेशा intention central government का यह होगा कि MSVs का भी development हो customers को भी वाइदा हो और क्या-क्या वो ले सकती है competitiveness को बढ़ावा दे सकते हैं employees की skills को बढ़ावा दे सकती है market assistance के लिए लेकर आ सकती है tax में कोई नई चूट दे सकती है technology के upgradation के लिए दे सकती है infrastructure के लिए कोई नया notification लेकर आ सकती है इन matters पे central government लेकर आ सकता है वो depend करता है central government पे जब जिस matter की चर्वत होगी central government उसके उपर अपना notification इशू कर दे तो यहां तक की जो बात है वो चाचा जी को सुनिवाई देखिए यह चीज आपके यह चीज आपके study material में लिखी होई है कि section 9 जो है वो central government को power देता है notices, notifications, issue करने की किस चीज के लिए competitiveness बढ़ाना या employee की skill बढ़ानी है या management issues, management की अच्छा management हो जाए MSME के अदर add the end फाइदा तो MSME का हो रहा है और customer का हो रहा है टेक्नलोजी के अपगरेडेशन के लिए प्रॉपर मार्केटिंग कैसे होती है infrastructure facility के आपके यहाँ पर यह चीज़ होना जरूरी है याना cluster development लोगों के लिए जो cluster development किया जाता है backward linkage backward linkage का मतलब है आज अगर suppose करो मैं यह कपड़े बनाने वाली factory कोलता हूँ तो मेरे को raw material कहां से लेना चाहिए इसमें help करें government और forward linkage मतलब मैं किस तरह से customer तक marketing कर सकता हूँ वो मेरा linkage बढ़ा दे मुझे बताए कि यह companies अच्छी है जो अच्छी marketing करती है आप इन से जुड़ जाओ है ना उसके अलाबा smooth credit facility loan provide करती है मैंने बिना collateral बिना security के loan देती है कम interest rate पे loan provide करती है और benefits बहुत सारे ऐसे benefits जिसमें tax नहीं लग रहा है तो government बहुत बहुत help कर रही है India के अंदर making India को सुधारनी के लिए और आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहले जादातर लोग बोलते थे कि मुझे नौकरी करनी है आज जादातर लोग बोलते कि मुझे बिजनेस करना है कोद का मैं नौकरी दोंगा लोग के लिए रहे बच्चो यहां तक की बात बच्चों हम लोगों को अच्छे से समझ में आ चुकी है तो students मैंने आपको बोला कि ये CMA Final Law का new syllabus 2022 syllabus के अंदर हम लोगों ने section B का chapter start किया और इसके बारे में अभी तक हमने introduction पढ़ लिया आपको कहानियों के तुरू चाचा चौदरी और चुटा वीम के तुरू ये बात समझाई अब बच्चो next class के अंदर यहां तक हमने जो topics पढ़े हैं साथ में हम CMA के questions को solve करते हैं अगर CMA के अंदर भी वो chapter है तो हम CMA के questions को भी solve करते हैं उसके बाद में उस chapter के हम MCQs को solve करते हैं यह chapter हर तरीके से complete हो गया study material से CMA के questions CMA के questions MCQs उसके अलावा आप लोगों के regular test चलते हैं मेरे प्यारे वच्चों regular test के अंदर बहुत सारे questions आपको मिलते हैं practice होती है answer writing practice करते हैं ताकि way of presentation आपका सही हो होता है ना बहुत बार आप जब exam देकर आते हो तो आप बोलते हो कि मैंने answer तो सही लिखा है पर marks कमाए आपने answer तो सही लिखा पर सही तरीके से नहीं लिखा वो तरीका हम लोग practice करते हैं उसकी तो इस तरीके से हमारा course पूरी तरह complete होता है तो इसके बाद में हम जो next class करेंगे और कल जो हम class करेंगे बच्चों उसके अंदर अभी तक हमने जो topics पढ़ें उनसे related हम पहले questions solve करेंगे then हम आगे continue करेंगे मिलते हैं बच्चों हम लोग next class के अंदर thank you, take care